संसत का मांसून सत्र कल से शुरू होने जा रहा है इसे सत्र में विपक्षिदल सरकार को अगनिपत योजना देश की डामडोल अर्थ व्यवस्ता जैसे तमाम मुद्दों पर घेरने वाली है वही मांसून सत्र को लेकर राज्यसवा सांसत दिपेंद्र हुड़ा ने साफ तोर पर कह दिया है कि सदन में अगनिपत योजना पर सरकार से जवाब मांगा जाएगा उन्होंने कहा कि अगनिपत योजना देश की सुरक्षा के साथ युवाओं के भोष्य के साथ खिलवार है वहीं दिपेंद्र ने कहा कि महंगाई और बेरोजगारी से आम जनता बेहाल हो चुकी है रुपया लगातार गिर रहा है महंगाई के कारण लोगों का घर चलाना मुश्किल हो गया है उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस पार्टी हर मुद्दे पर आम जनता के साथ है और उनकी आवाज बनकर संसत में सरकार से जवाब मांगेंगे पहला मुद्दा अगनीपत की जो योजना आई है ये पूरे देश के सुरक्षा के साथ खिलवाड है फोज को ये कमजोर करने वाली है और देश के युवा के भविशे के साथ भी खिलवाड है खास तोर पर हरियाना का बहुत दुक्सान हुआ जहां पांचार से ज्यादा पक्की भरती के अर्साल होती थी अब ओग्डाकर नोसो तरे सट के वो लगनीवीर बरती होंगे जिसमें से दोसो चालीस पक्क्क्य ओग चार साल के बाद हो तो यह यह याना के साथ देश के वहीं दिपेंद्र हुड़ा ने किसानों का मुद्दा भी संसद में उठाने की बात कही है उन्हों किसानों के साथ भी केंद्र सरकार ने धोका किया है किसानों की आवाज संसद में उठाने का काम भी किया जाएगा साथ में किसान आंदोलन में जो समझोता हुआ था उसमें था कि MSP की कमेटी बनेगी और MSP को एक कानूनी अमली जामा पहनाया जाएगा किसान के लिए भी से सुरुक्षित करने लेकिन आज महिनों बीचने के बाद भी कोई कमेटी का जिकरी नी और जबकि वो तो आशवासन परदान मंती जी ने स्वेम टीवी पर आके गिया था लेकिन ऐसा लगता है वो भूल गए देश की सरकार भूल गई है किसान आंदोलन के जो समझोता हुआ था उसको याद दिलाने का काम भी हम करेंगे तो आज हर वर की वाज महंगाई की बात हो बेरोजगारी की बात हो अ काम जुन के हाल चाल भी जाना घर परिवार का कुशल शेम पूछने के बाद मीडिया से मुखातिब हुए दिपेंद्र हुड़ा के साथ बहादुरगर के विधायक राजेंद्र जून और नगर परिशत के पूर्व जेर्मेन रवी खत्री राजेश जून भी मौजूद र हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद